एक what if Christmas episode जहां ज्यादा कुछ हुआ नहीं, पर यहाँ 2012 से 2014 वाले एमसीयू की वाइब थी। Avengers टावर, जार्विस और स्टार्क टेक, उस टाइम की बात ही अलग थी। तो जहां आप इस एपिसोड को कंपेयर कर सकते हैं पिछले सीजन के पार्टी थॉर वाले एपिसोड से, वहीं ये एपिसोड एक सिंपल क्रिसमस स्टोरी हमें देकर गया, जहां वॉचर भी क्रिसमस मूड में था। इन सब के ऊपर इस टाइप के एपिसोड हमें द Avengers एनिमेटेड सीरीज में देखने को मिलते हैं, वो भी इसी वाइब के साथ। हालांकि यहाँ हम जस्टिन हैमर, मारिया हिल और डार्सी से मिलकर खुश हुए। यहाँ नेक्सस इवेंट भी अजीब था, पर कुछ हिडन डिटेल्स हमें देखने को मिल ही गए। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम ब्रेक डाउन करने जा रहे हैं what if के तीसरे episode what if Happy Hogan save Christmas का। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि एपिसोड का टाइटल सजेस्ट कर रहा है, हैप्पी ने क्रिसमस को बचाया। अब इस एपिसोड में नेक्सस इवेंट था कि जस्टिन हैमर के पास ज्यादा टाइम था टोनी से बदला लेने के लिए, जिसका मतलब पिछले 10 साल में सैम रॉकवेल के जस्टिन हैमर हमें एमसीयू में सिर्फ इसलिए नहीं दिखे क्योंकि उन्हें जेल में टाइम नहीं मिला सोचने का। मिलेगा भी कैसे, वो बिजी जो हो गए हैं। तो इस एपिसोड को बेसिकली वॉइस आर्टिस्ट ने ही कैरी किया है और ये बड़े वॉइस आर्टिस्ट है जॉन फैवरो, कैट डेनिंग्स और सैम रॉकवेल। टोनी का security head Happy Hogan Christmas party organise कर रहा था स्टार्क टावर में, जहां प्रॉब्लम ये आई कि जार्विस के मेंटेनेंस के लिए उसे शटडाउन किया गया और इतना बड़ा बवाल हुआ। कौन कौन अभी भी जार्विस को मिस करता है? अब 2015 से पहले एक एक Marvel फैन जानता था कि टोनी का आधे से ज्यादा काम उसका एआई जार्विस ही करता है। इवन एज ऑफ अल्ट्रॉन में भी अल्ट्रॉन को न्यू कोड्स ना मिले, इसका ध्यान भी जार्विस ही रख रहा था। तो जार्विस के शटडाउन होते ही जस्टिन हैमर आता है गामा रेडिएटेड एंटीजन सीरम लेने, यानी हल्क का खून लेने, जिस खून को खुद में इंजेक्ट करते हुए हैप्पी होगन बन जाता है हल्क होगन। अब आपको लग रहा होगा कि Marvel ने रैंडमली हैप्पी को हल्क बना दिया, जबकि ऐसा ही कुछ कॉमिक्स में हुआ था। टेल्स ऑफ सस्पेंस इशू 75 में टोनी की एनर्वेटर रे हैप्पी को बना देती है द फ्रीक, जिससे टोनी रोकता है अपने आर्मर को डैमेज करवाकर। तो यहाँ से इंस्पिरेशन लेते हुए हैप्पी बना पर्पल हल्क, और ये चीज आगे के एपिसोड में भी रेफरेंस की गई है। हैप्पी के पर्पल हल्क के अलावा हमें यहाँ मारिया हिल भी दिखती है, जो कि विंटर सोल्जर की शील्ड की तबाही के बाद स्टार्क इंडस्ट्रीज का पार्ट बनती है। हमें यहाँ क्लासिक जस्टिन हैमर डांस भी दिखता है, जो कि हमने देखा था Iron Man 2 में। इन सब के अलावा हैप्पी जब खुद को छुपा रहा था तब हम awesome Avengers team work poster देखते हैं, जो कि कोई बनाकर भेज सकता है तो प्लीज भेज दे। यही हमें बाकी Avengers का पोस्टर भी दिखता है एपिसोड में दिखने वाले उनके लुक से। ये अजीब बात है, क्या टोनी ने पूरी टीम के ड्रेसअप के बाद उनका फोटोशूट करवाया था? इन सब के ऊपर टोनी इतना अमीर होते हुए स्टीव को सॉक्स कैसे दे सकता है? क्या ऐसे ही वो अमीर बना था कंजूसी करके? टोनी एपिसोड में एक जगह रेफरेंस करता है कि रेप्लिका कैप शील्ड एक फ्रिस्बी है। क्या टोनी दूसरे Iron Man मूवी में दिखने वाली रेप्लिका शील्ड की बात कर रहा है? इन सब के बाद हम मिलते हैं पर्पल हल्क से। मुझे मानना पड़ेगा कि जॉन फेवरो बहुत अच्छा इस रोल को वॉइस दे रहे थे और पर्पल हल्क के आयरन लीजन की आर्मी से भिड़ना बहुत औसम सीन था। जार्विस इनएक्टिव था तो हमें और भी कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम सुनाई दिए, जैसे वॉट्सवर्थ, ईडिथ 1.0 और वर्नर, जिसमें से ईडिथ के बारे में तो हम जानते ही हैं, पर वॉट्सवर्थ के बारे में हमें नहीं पता। हालांकि जर्मन एआई वर्नर का विलनी अप्रोच बहुत फनी लगा, जो कि हल्क बस्टर के हैप्पी को पिटते हुए देखकर खुश हो रहा था। कॉमिक्स में वर्नर वॉन स्ट्रकर बैरन स्ट्रकर का सबसे बड़ा बेटा होता है, जो कि बैरन स्ट्रकर के जाते ही हाइड्रा की कमान संभालता है। अब सोचने वाली बात यह है कि ये जर्मन एआई जिसके इंटेंशन बुरे हैं, ये टोनी के पास क्या कर रहा है? हमें हल्क बस्टर दिखता है यहाँ, और मुझे मानना होगा टोनी के मैकेनिकल सूट को चाहे लाइव Action देखो या एनिमेटेड, इसकी बात ही अलग है। हालांकि माना कि जार्विस ऑफलाइन है, पर हल्क बस्टर को लाने वाली वेरोनिका स्पेस से आती है और स्पेस से एंटर करने वाली चीज़ की खबर टोनी को ज़रूर होगी। और शायद यही रीज़न है कि हल्क बस्टर के आते ही टोनी और बाकी Avengers भी टावर में आ गए थे और ये असेंबल हुआ एज ऑफ अल्ट्रॉन स्टाइल में, जिसका अंत हुआ हैमर के स्लो मोशन में गिरने के साथ। और अब मैं कहना चाहूंगा कि मैं सिविल वॉर से पहले का सिंपल Marvel टाइम मिस कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये था Breakdown What If के तीसरे एपिसोड का। अभी मैं एक्साइटेड हूँ अगले एपिसोड के Breakdown के लिए, जहाँ टोनी और गमोरा टीम अप करते हैं। पर फिर भी अगर उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या फिर उसके नया फैक्टर्स वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप कॉमिक्स में Iron Man की डेथ देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी civil war 2 comic series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.